दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच को रीसेट कैसे कर सकते हैं। आप जो है अपनी फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच को वॉच की सेटिंग से भी रीसेट कर सकते हैं और अपने फोन से भी रीसेट कर सकते हैं। फोन से रीसेट कैसे करेंगे, इसके लिए आप अपने फोन में the fit app open कर लीजिएगा। The fit app open करने के बाद नीचे वॉच वाले आइकन पे क्लिक करिएगा। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर क्लिक करिएगा अदर पे। अदर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको एक रीसेट का ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा रीसेट डिवाइस प्रेफरेंसेस। आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर रीसेट हो जाएगी आपकी स्मार्ट वॉच। अगर आपको वॉच से करना है तो वो क्या करेंगे आप, आप यहाँ पर जो है ऑन कर लीजिए वॉच और नीचे की ओर स्लाइड डाउन करिए, सेटिंग्स में चले जाइए। सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करिएगा तो आपको एक ऑप्शन दिखाएगा रीसेट का, आप इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पे पूछेगा confirm that you want to restore the factory settings, तो आप यहाँ पे टिक पे क्लिक कर दीजिएगा। और जैसे ही आप यहाँ पे टिक पे क्लिक करेंगे आपकी स्मार्ट वॉच जो है वो रीसेट हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।